तो हाँ जी फ्रेंड, कैसे हो? तो फ्रेंड आप देख रहे हैं ये स्विफ्ट, तो ये है दो हज़ार दस मॉडल। इस गाड़ी से नीचे से बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही थी, सस्पेंशन का सारा काम होने वाला है इसका। तो अब इसकी करने लगे हैं सस्पेंशन, इसका नीचे से चैसी वगैरह खोलेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा नीचे से आवाज़ कर रही थी, खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी और गाड़ी चालीस पचास की स्पीड पर भी जाती थी और सारा इसका डैशबोर्ड और स्टीयरिंग व्हील कांपने लग जाता था, वाइब्रेशन करने लग जाता था। तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा था। तो इसका हम काफ़ी काम करने जा रहे हैं अब। इसका हमने स्पेयर पार्ट भी ले जाता है पूरा, तो आपको दिखाते हैं इसका स्पेयर पार्ट वगैरह। तो इसकी इंजन की सर्विस भी वगैरह करनी है हमने। ये रहे इसके सर्विस का सामान, डीजल फिल्टर सब कुछ इसका चेंज करना है। बाकी आपको दिखाता हूँ इसका नीचे से। तो ये इसके कैलिपर वगैरह सब कुछ चेंज करने हैं, ये टाई रॉड एंड सब कुछ चेंज करना है। ये स्टेबलाइजर लिंक ये भी इसकी लूज़ है और इसके एक्सल में बेंड हो गए हैं थोड़े बहुत, और इसके इसी कारण वो गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है। तो
ਆ ਵੀ ਖੋਲ ਦੇਣਾ ਕੈਂ ਵੀ ਕਿੱਧਰ ਉਧਰ ਦੇਈ ਜਾਣਾ।
तो ठीक है फ्रेंड, इसका नीचे से ये चिमटे होते जो ये भी चेंज करने वाले हैं। इसकी ये नीचे से ये बहुत लूज हुई पड़ी है, ये गोली होती है, और इसके बुश वगैरह भी थोड़े से ख़राब हुए पड़े। और ये स्टेबलाइजर लिंक ये भी लूज है। और एक्सल इसका देखो फ्रेंड कितना ज़्यादा,
ਘੋੜੀ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਓਏ?
देखो कितना ज़्यादा लूज़ है, ये
ਸਹੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਯਾਰ।
ਕੁਲਦੀਪ ਆ ਯਾਰ, ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਯਾਰ ਮਾੜਾ ਯਾਰ।
ਕੀ ਹੈ?
ਆ ਯਾਰ ਡੀ।
बहुत ज़्यादा लूज़ है ये फ्रेंड। एक्सल इसका अंदर से लूज़ हो गया है। और इसकी ये चैसी होती है जो गाडरी होती है, ये सारी नीचे से गल गई है। ये देखो फ्रेंड, ये नीचे से सारी गल पर गली हुई है और ये देखो नीचे से सब गल गई है।
ਛੋਟੂ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਖੋਲਦੇ। ਨਹੀਂ, ਉਧਰੋਂ ਤੂੰ ਆਹ ਖੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੱਲੀ ਉੱਪਰ ਤੇ। ਓਏ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਉਤਰੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਚ ਖੋਲਾਂਗੇ।
तो इसको भी लगे हैं चेंज करने,
ਆਹ ਇੱਥੋਂ ਖੋਲ ਲੈਣੇ ਆ।
बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, ये गल गई है।
ਆ ਲੈ, ਅਠਾਰਾਂ ਉੱਨੀ ਲਿਆ। ਨਹੀਂ, ਦੋ ਲੱਖ ਕੀ ਹੋ ਗਈ। ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖ ਲਾਂ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ
तो ठीक है फ्रेंड, ये देखो पूरी गल गई है, ये इसकी पावर इसकी कम हो गई है।
ਛੋਟੂ ਦੇ ਪਤਾ ਪਤਾ।
तो ये सब करने जा रहे हैं चेंज, इसका सस्पेंशन का सब पार्ट चेंज करेंगे। ये कैलिबर भी स्टैंड जो होते हैं, ये स्टैंड होते हैं, ये भी चेंज करने वाले हैं। इसमें प्ले बहुत ज़्यादा है। और ये स्टेबलाइजर लिंक और स्टीयरिंग रैक का इसका बुश भी लूज है, वो भी खोलेंगे। इसका स्टीयरिंग रैक का बुश भी लगवाएंगे और सारी चेसिस के नीचे करेंगे। तो अब आपको दिखाता हूँ मैं इसका जो पार्ट हमने नए डालने हैं। ठीक है फ्रेंड, ये रहा इसका पार्ट।
ये रहे इसके चिमटे, राणा कंपनी के मिले हमें। एक चिमटे का प्राइस पंद्रह सौ बासठ रुपये है। और ये दोनों एक्सल, ये दोनों एक्सल है। और इसकी नीचे जो आगे शाफ्ट होती है वो भी चेंज करेंगे। राइट साइड वाली जो होती है एक्सल के आगे शाफ्ट होती है वो हमें अभी मिली नहीं, वो हम लेकर आने वाले हैं, वो भी चेंज करेंगे। उसकी जो जरियाँ होती है वो लूज़ हो गई है। और ये रहे स्टीयरिंग के बॉल जॉइंट, और ये थोड़ा से स्पीके है लॉक, और ये इसकी डिस्क ब्रेक डिस्क, और ये एक्सल एक्सल चेंज करने तो जन साथ में सील भी चेंज करेंगे।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖ ਸਮਾਨ ਭੈਣ ਚ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਥੱਲਾ
और ये दो स्टेबलाइजर लिंक जंपिंग रॉड के बुश है,
ਇਹ ਕੈਪਸੀ ਪਾਟੀ ਪਈ, ਉਹ ਵੀ ਨਵੀਂ ਪਾ ਦੇਣੀ ਆ। ਗਾਡਰ ਐਕਸਲ ਨਵਾਂ
ये स्टेबलाइजर लिंक है दो पीसेस में, स्टेबलाइजर लिंक नौ सौ सैंतालीस राणा कंपनी के है।
ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਨ ਅਠਾਈ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ। ਜਿੰਨੇ ਦੀ ਗੱਡੀ
ये कैलिबर स्टैंड,
ਐਕਸਲ ਦੇ ਗਾਡਰ ਤੇ ਬੜਾ ਮਹਿੰਗਾ, ਬਾਕੀ ਸਮਾਨ ਪਿਆ ਕੋਈ
ये कैलिबर स्टैंड है फ्रेंड जो ब्रेक के होते हैं।
ਚਲ ਇਹ
और ये टाई रॉड एंड है स्टीयरिंग के एंड। तो ये रहे इसके स्टीयरिंग के टाई रॉड बॉल जॉइंट, दो पीस ये है फ्रेंड। अब आपको दिखाते हैं इसके नीचे से जो चैसी है खुली यार, ये ओरिजिनल मिली है मैं Maruti Suzuki genuine part. इसका प्राइस भी आपको बताते हैं। और ठीक है, ये ओरिजिनल फ्रेंड मिली हमें मारुति सुजुकी की जेन्युइन। एंड इसके जो बोल्ट वगैरह है, सराख वगैरह सारे प्रॉपर आएंगे। अब ये ओरिजिनल फिटिंग आएगी इसकी बिल्कुल। ये गल गई थी ना नीचे से, आपने देखा ये वीडियो में। तो इसका प्राइस है, इसका प्राइस भी आपको दिखाते हैं छः हज़ार पैंतीस। तो छः हज़ार की मिली है हमें। तो ठीक है फ्रेंड, इसका टोटल प्राइस आपको बताएंगे वीडियो के लास्ट में कितना है। तो अब खोलते हैं इसको, गाड़ी को पूरा नीचे उतारते हैं इसकी चैसी। तो ठीक है, लास्ट में बताएंगे इसका क्या प्राइस है। कस्टमर लेकर आया सारा पार्ट इसका, उसको पूछ के सब बताएंगे इसका कितना बिल बना है, कितने का सारा स्पेयर पार्ट इसका आया है।
ਅੱਛਾ।
तो ठीक है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा इस गाड़ी से अंदर से नॉइज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा गाड़ी का स्टीयरिंग और डैशबोर्ड वाइब्रेशन करने लग जाता था जब पचास साठ की स्पीड पर जाती थी। तो ठीक है फ्रेंड, Video अगर अच्छी लग रही तो प्लीज़ Video को लाइक करना और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है फ्रेंड, करते हैं इसको, खोलते हैं गाड़ी को, दिखाते हैं फिर आपको आगे सारी इसके पार्ट चेंज करके।
ਤੋ ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਖੋਲ੍ਹ ਲਿਆ ਵਾ ਹੁਣ ਇਹਦਾ। ਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜੀ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬੁਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਆਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੋਡ। ਤੇ ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਰੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਪੈ ਗਈ ਆ, ਬੁਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਪੈ ਗਈ ਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ,
यार इधर बनाई बहुत जिथे प्लेयर होंदा।
ਆ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਪਲੇ। ਪਲੇ ਤਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਨੋਰਮਲ ਲੱਗ ਰਹੀ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਦੀ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਖੜ ਖੜ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੱਡੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਟੋਇਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖੱਡਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖਰਾਬ ਰੋਡ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਰੋਡ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਪਲੇ ਨੋਰਮਲ ਆ, ਬਟ ਪਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੋਇਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਆ ਦੇਖੋ, ਨੋਰਮਲ ਪਲੇ ਹਿੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਨੋਰਮਲ ਰੋਡ ਹਿੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਬਟ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ। ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਥੱਲੋਂ ਫਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਠਕ ਠਕ ਦੀ ਪੈਰਾਂ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਫਰੈਂਡ, ਇਹ ਨੋਰਮਲ ਪਲੇ ਆ, ਬਟ ਆਵਾਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਓਕੇ ਫਰੈਂਡ, ਬਾਕੀ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਸਟੀਅਰਿੰਗ। ਉਹ ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਖੋਲ੍ਹ ਲਿਆ ਵਾ, ਰੋਡ ਇਹਦੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਈ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਜੋ ਬੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ। ਆਹ ਹੁੰਦਾ ਬੁਸ਼ ਦੋਸਤੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੁਸ਼ ਲੂਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਘਸ ਜਾਂਦਾ ਬੁਸ਼, ਘਸਣ ਨਾਲ ਰੋਡ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਹੁਣ ਭੇਜਦੇ ਆ ਖਰਾਦ ਵਾਲੇ ਕੋਲੇ ਤੇ ਬੁਸ਼ ਲਵਾਉਣੇ ਆ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਨਵਾਂ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਦੀ ਕੋਸਟ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ, ਤੇ ਅਠਾਈ ਤੀਹ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਨਵਾਂ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਰੈਕ ਹੈ ਪੂਰਾ ਕੰਪਲੀਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਟੀਅਰਿੰਗ ਮੋਟਰ ਵਗੈਰਾ, ਰੈਕ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਬੁਸ਼ ਲਵਾਉਣਾ ਬੈਟਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਤੋ ਹਾਂਜੀ
तो हाँ जी फ्रेंड, स्टीयरिंग रैक का बुश लग कर आ गया है। ये देखो, मेरे फ़ोन को पता नहीं क्या हो गया। ये देखो फ्रेंड, इसका रैक का बुश लगा दिया हमने। ये खराद खराद वाले से लगवाया है, ये खराद वाले से बुश लगवाया है। ये बहुत बढ़िया बुश लगा है, ये अब पूरा पूरा है।
ਸਟਾਰਟ ਦੋ ਸਟਾਰਟ ਪਾ ਗਏ ਨਵੇਂ
बाकी बाकी ये शाफ्ट बिल्कुल ओके है।
ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਧੀਆ ਆ ਜਿਹੜੇ।
तो डालते हैं इसमें शाफ्ट। ठीक है फ्रेंड, इसमें अब बिल्कुल नहीं प्ले, बिल्कुल भी नहीं प्ले इसमें, थोड़ी सी भी प्ले नहीं इसमें, बिल्कुल पूरा पूरा है ये बुश लगा है। ठीक है फ्रेंड, थोड़ी सी भी प्ले नहीं इसमें। तो ओके रिपोर्ट हो गया है ये। तो अब इसको करते हैं अच्छी तरह से फिट, ग्रीस वगैरह डाल के।
पूरा फंस फंस के निकल रही है राड, बिल्कुल ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड, तो करते हैं इसको फिट। ये रहा इसके बाकी पार्ट, इसके स्टीयरिंग की मोटर, ये टॉर्क सेंसर। तो हाँ जी फ्रेंड, इसका चेसी वगैरह ये पूरी रेडी हो गई है, स्टीयरिंग इस पर लग गया है और डी बुश भी इसमें डाल दिए नए वाले जो यहाँ होते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाते तो गाड़ी आवाज़ आने लग जाती है नीचे से। तो स्टीयरिंग का बुश वगैरह हमने इसका लगा दिया था, तो ये बिल्कुल ओके है, रेडी है। स्टीयरिंग के बाजू भी न्यू डाल दिए और एंड भी नए डाल दिए। तो चिमटे वगैरह लग गए इसके दोनों नए वाले। तो अब लगे इसको फिट करने। तो ये रेडी है चैसी इसकी पूरी। तो इसके बाकी एक्सल वगैरह भी इसके नए डाल दिए हैं और ये कैलिबर स्टैंड भी नए डाल दिए हैं। ये इसमें बहुत ज़्यादा प्ले थी, तो ये एक्सल न्यू लग गए हैं। तो ठीक है फ्रेंड, तो जो इसको ये रूटर होते हैं इसको भी कट लगवाया है और डिस्क नहीं डाल दी इसमें, डिस्क भी इसकी डाउन थी। और ये स्टेबलाइजर लिंक होती है ये भी नहीं डाल दी है, ये भी बहुत ज़्यादा लूज़ थी। ठीक है ठीक है फ्रेंड, कैलिबर स्टैंड और रूटर को कट लगवाया है और एक्सल नए डाले हैं इसके, दोनों तरफ से सेम काम किया है। तो स्टीयरिंग रैक का बुश लूज़ था, वो भी बुश भी नया लगवा दिया है। देखो फ्रेंड, यहाँ से ड्राइवर साइड भी इसका कैलिबर स्टैंड और रूटर को कट लगवाया है और ये स्टेबलाइजर लिंक नहीं डाली है और एक्सल एक्सल और ये ब्रैकेट दोनों नहीं डाली है। यहाँ से देखा ही आपने कितना ज़्यादा लूज़ था, ये बहुत ज़्यादा लूज़ था, अब बिल्कुल ओके है। हालांकि अब इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है, पहले बहुत ज़्यादा प्ले थी इसमें, तो बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही थी नीचे से। तो ठीक है फ्रेंड, अब लगे हैं चैसी लगाने। तो ठीक है फ्रेंड, तो ये इसका काम किया है, बाकी सब कुछ इसका ओके है। ये पूरी चैसी इसकी गल चुकी थी, आपने देखा ही है वीडियो के शुरू में, तो चैसी पूरा इसकी गल गई थी, तो ये भी नहीं डाल रहे हैं। तो बाकी इसका एस्टिमेट पूरा टोटल खर्चा बताएंगे आपको वीडियो के लास्ट में, क्यों एक कस्टमर ही लेकर आया ये सब पार्ट, तो उसके पास है ये बिल लिस्ट, सामान की लिस्ट। तो ठीक है फ्रेंड, तो हाँ जी फ्रेंड, गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। टायर एक साइड का लग गया, दूसरी टायर का टायर लगा रहे हैं, कर रहे हैं टायर। तो नीचे से इसका सारे नट बोल्ट टाइट हो गए हैं।
तो एक बार दिखाते हैं आपको भी। ठीक है फ्रेंड, नीचे से सब कुछ इसका लग गया है कि इसका हब का बैरिंग भी न्यू डाला है और बाकी इसके चिमटे वगैरह स्टीयरिंग वगैरह लग गए, रैक वगैरह ये सब चैसी, ये चैसी नहीं डाली है। आपने देखा है पहले वाली यहाँ से गल गई थी, ये यहाँ से भी गली पड़ी थी और पीछे से भी गल चुकी थी जंग की वजह से। पता नहीं कौन से एरिया में किस तरह पानी में चलती रही है, इतना ज़्यादा गल गई। तो ठीक है फ्रेंड, ये सारा पूरा कंप्लीट हो गया। नीचे से इसके नट बोल्ट लग गए, सेंसर वगैरह लग गया, गियर माउंट वगैरह लग गया। तो सर इंजन की सर्विस वगैरह भी हमने इसकी कर दी है। तो ठीक है फ्रेंड, तो लेते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव। बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही थी पहले, मैं आपको video दिखा नहीं पाया क्योंकि पहले मुझे मेरा मूड ही नहीं था वीडियो बनाने का। तो चलो बाद में सोचा एक बार आपको भी दिखाया जाए, इतना पार्ट इसमें डाल रहे हैं ओरिजिनल सस्पेंशन का काम किया इस गाड़ी का हमने। तो ठीक है फ्रेंड, बस चलते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव लेने। तो वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ठीक है फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, ओके, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, देखते हैं इसका स्टीयरिंग कैसा है, फ्री है, कोई टाइट वगैरह तो नहीं। हाँ, गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है। हाँ भाई, स्टीयरिंग कैसा है देखा, सही है ना? हाँ जी फ्रेंड, स्टीयरिंग बिल्कुल ओके है, कोई टाइट नहीं, ओके रिपोर्ट है। तो बाकी इसकी एक तो इसका कंप्रेसर की आवाज़ आ रही है, इंजन की बिल्कुल आवाज़ नहीं है। कंप्रेसर के इसके बैरिंग आवाज़ कर रहे हैं, वो भी बाद में करवा लेगा गाड़ी वाला। तो कंप्रेसर का जो आगे वाला बैरिंग होता है वो आवाज़ कर रहा है, बाकी गाड़ी के इंजन की आवाज़ बिल्कुल ओके है। तो स्टीयरिंग का बिल्कुल ओके है। बाकी लेते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव भी। तो हाँ जी भाई, हम इसके अब लगे हैं इसकी टेस्ट ड्राइव लेने। पहले ये अंदर से बहुत ज़्यादा कांप रही थी, पहले मैं वीडियो आपको दिखा नहीं पाया। बहुत ज़्यादा ये इसका डैशबोर्ड कांपने लग जाता था, व्हील कांपने लग जाता था और सारी गाड़ी में वाइब्रेशन आने लग जाती थी। तो अब इसकी लेते हैं टेस्ट ड्राइव। तो व्हील हमने इसका खोल लिया, ये व्हील भी इसका आउट हो गया ना स्टीयरिंग खोलने से, तो इसको भी हमने पूरा सीधा कर लिया है। तो बाकी लेते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव, तो दिखाते हैं आपको। पहले बहुत ज़्यादा ये चालीस पचास साठ की स्पीड पर जाते ही ये गाड़ी वाइब्रेशन करने लग जाती थी, सारा कुछ इसका कांपने लग जाता था, वाइब्रेशन करने लग जाता था। तो अब लेते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव। तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रही थी ये गाड़ी पहले तो।
ऐसे इसको खींचते समय ये कांपने लग जाती थी। व्हील तो इसका सीधा लग रहा है, थोड़ा सा हमने सीधा किया था। ठीक है भाई, ऐसे इतनी स्पीड पर ये जाते जाते कांपने लग जाती थी, वाइब्रेशन करने लग जाती थी। अब बिल्कुल ओके है, कोई इसमें नॉइज़ नहीं आ रही थी। और नीचे से बहुत ज़्यादा ये खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी इससे, नीचे खड्डों में पड़ने से। मीटर वाला दिखा देना। तो ठीक है भाई, इसको खींचते हैं थोड़ा सा और इसको लेके जाते हैं एक सौ बीस सौ की स्पीड पर। अब बिल्कुल सही है ये, पहले बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रही थी गाड़ी ये, बहुत ज़्यादा डैशबोर्ड इसका कांपने लग जाता था। तो जो प्रॉब्लम, जो कांपने की प्रॉब्लम थी, वाइब्रेशन की प्रॉब्लम थी, वो तो वो तो इसके जो एक्सल में बहुत ज़्यादा लूज हो गए लूज हो गए थे एक्सल एक्सल में फरड़ वगैरह हो गए थे, एक्सल विंगे हो गए थे, जो शाफ्ट होती है उसकी वजह से ये कांपने लग जाती है। और आपने देखा ही है वो एक्सल ड्राइवर साइड का एक्सल ब्रैकेट से लूज हो गया था जरियों से। तो अब बिल्कुल ओके है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं। सौ की स्पीड पर चली गाड़ी है, कोई वाइब्रेशन नहीं आ रही। ठीक है फ्रेंड, तो ये अब प्रॉब्लम बिल्कुल ओके है। तो हमने इसका किया है सस्पेंशन का काम। तो
फिर से।
अब भाई ये रोड आ गया थोड़ा सा ख़राब, तो यहाँ पर भी आपको दिखाते हैं, अंदर से कोई आवाज़ नहीं आ रही। एक इसकी लेफ्ट साइड की या ये राइट साइड की पीछे वाली ताकी आवाज़ कर रही है, बाकी नीचे से कोई आवाज़ नहीं आ रही। ये राइट साइड की ताकी से अंदर से कोई प्रॉब्लम आ रही है पीछे वाली ताकी से, बाकी बिल्कुल ओके, नीचे से कोई नॉइज़ नहीं आ रही, कोई खड़का धड़का नहीं। तो पहले तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी इस गाड़ी से। तो हम आ गए अपनी गैरेज पर। तो ठीक है भाई, ट्राई इसकी टेस्ट ड्राइव ले आती है, गाड़ी बिल्कुल ओके है। तो अब इसका व्हील का नट करेंगे टाइट, तो व्हील बिल्कुल ओके है। तो तो ठीक है फ्रेंड, अगर आपको ये Video अच्छी लगी तो प्लीज़ Video को लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ग्रुप पर। तो ठीक है भाई, इसका था काम सस्पेंशन का। और अगर आप और भी कोई नीचे सस्पेंशन के काम पर Video चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं Video बनाने की कोशिश करूंगा। ठीक है फ्रेंड, तो ये थी स्विफ्ट, तो गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है। तो बाकी आपको इसका एस्टिमेट बताता हूँ मैं बाद में, कस्टमर आया नहीं उससे पूछ के बताता हूँ कि खर्चा है कितना, इसका बिल बना है। तो ठीक है भाई, करते हैं इसको रेडी, तो फिर आपको लास्ट में और बताता हूँ कमेंट वीडियो Video के लास्ट में।